So hello everyone, this is my YouTube channel and यहाँ पे मैं अपने लाइफ के एक्सपीरियंस शेयर करते रहता हूँ। एंड आज मैं एक और एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। बहुत टाइम से मेरे प्रीवियस कस्टमर्स हैं एंड प्रीवियस एम्प्लॉयज़ हैं जिनके साथ हम वर्किंग रहे, तो उन्होंने पूछा कि why you left Spinny, Spinny आपने क्यों छोड़ा, उसी के रिगार्डिंग मैं आपको बताने वाला हूँ। तो सिंपल सॉर्टेड मैं आपको बता देता हूँ मैंने Spinny क्यों छोड़ा। मेरे लास्ट मंथ का इंसेंटिव ग्यारह हज़ार रुपये बन रहा था, जो कंपनी ने कुछ छोटे मोटे नॉर्म्स या मिस्टेक के कारण डिडक्ट करके फिफ्टी फोर हंड्रेड कर दिया, जिस कारण मैंने कंपनी छोड़ दी। मैं आपको बताता हूँ क्या हुआ था कि लास्ट मंथ जो मुझे टारगेट मिला था वो मिला था लाइक जिस मंथ मैंने छोड़ा, मैं मैंने ज्वाइनिंग किया था Spinny को two thousand twenty two ninth मई को and my last working day was eighth August, eighth August two thousand twenty third. तो जुलाई में जब मैंने लाइक कंपनी का जो टारगेट था वो ओवर अचीव किया था, उस टाइम पे ट्वेंटी एट डिलीवरीज का, कार डिलीवरीज का टारगेट मिला था, जो ओवर अचीव करके मैंने थर्टी वन किया था। But the thing is that company का थोड़ा सा मैनेजमेंट इतना स्ट्रांग नहीं है कि वो जो फाइंड आउट कर पाएँ कि ये जो डिलीवरीज करवाई है किस कस्टमर ने करवाई है, मतलब लाइक किस एजेंट ने करवाई है, किस सेल्स पर्सन ने करवाई है। तो वो चीज़ वो थोड़ा सा स्ट्रांग नहीं है, जिस वजह से थर्टी वन डिलीवरीज मेरे ही नेम पे शो कर रही थी कि इस पर्टिकुलर सेल्स पर्सन ने इसकी सेल करी है। But the thing is that दो टीम वर्किंग रहती है, एक होती है ऑनलाइन टीम और एक होती है follow up team. Follow up team वो होती है जो कि जिनका काम होता है कस्टमर्स अगर टेस्ट ड्राइव लेके आ गए हैं कार का तो उनकी कार बुक करवा के डिलीवरी करवाना। और ऑनलाइन टीम वो होती है जिनका कस्टमर को कोई बहुत टाइम से कार फाइंड आउट कर रहे हैं, उनको गाड़ी मिली नहीं और सडनली मिलती है तो वो ऑनलाइन उसका टोकन कर देते हैं, कंपनी को बुकिंग अमाउंट पे कर देते हैं, तो उसको हैंडल, उन कस्टमर्स को हैंडल करती है हमारी ऑनलाइन टीम। तो यही था बस। मेरी जो छः कार की डिलीवरीज आ रही थी वो ऑनलाइन के आ, मतलब जो सोर्स आ रहा था उसका ऑनलाइन आ रहा था एंड ट्वेंटी फाइव कार की डिलीवरीज आ रही थी फॉलोअप में। ऑल्दो सारी डिलीवरीज में नाम मेरा ही था, सिर्फ एक दिन के कारण लेट हुआ। हर महीने तीन तारीख को पिछले महीने का जो भी हमने टारगेट अचीव किया होता है उसका फाइनल डेट होता है, तो तीन तारीख को मेरा नहीं हो पाया, जिस कारण चार तारीख को मैंने अपने मैनेजमेंट से बात करी। हमारे जो प्रोडक्ट मैनेजर थे मिस्टर आदित्य गौर, तो उनसे बात करने के बाद उन्होंने कहा आप मेल करो मुझे डिटेल्स। मैंने डिटेल्स मेल करी, तो शाम को जब मैंने उनको डे एंड होने से पहले मेल करी तो सडनली उनका मेल पे तुरंत रिप्लाई आया कि हम इसको कंसिडर नहीं करेंगे। पहले उन्होंने कहा कि मैंने जब उनको मेल किया तो उन्होंने कहा ठीक है आप सारी डिलीवरी साक्षी शर्मा को मेल कर दीजिए। तो मैंने जब मेल करा तो इमीडिएटली उनका रिप्लाई आया कि हम इसको कंसिडर नहीं करेंगे। एंड दो या तीन चार दिन के डिस्कशन के बाद जब फाइनल बात एचआर के पास पहुँची तो एचआर के साथ ऑन the table हमारा डिस्कशन हुआ। So at that time senior product manager product manager mister Aditya Gaur थे एंड हमारे स्पैन के मैनेजर मिस्टर जशन बजाज थे, टीम लीडर अहमद अली थे एंड इसके अलावा एचआर जो थी वो हिमांशी माथुर हिमांशी माथुर थी। तो इन चार लोगों के सामने ये सारी बातें हुई जिसमें टीम ने मना कर दिया कि हम इंसेंटिव नहीं दे सकते, सिर्फ छः हज़ार रुपये के इंसेंटिव की बात थी। ऑल्दो गाड़ियों में भी कभी खराबी आ जाती है, कोई इश्यूज आ जाते हैं, उसके कारण कस्टमर को दस पंद्रह बीस हज़ार रुपये हम कम कर देते हैं कि सर कोई नहीं इश्यूज आ गया आप इसको रिजॉल्व करा लीजिएगा, इसके लिए हम आपका अमाउंट रिवाइज करवा देते हैं। बट एक एम्प्लॉय को छः हज़ार रुपये देना उनको ज़्यादा भारी लग गया।
तो ये उनको मतलब थोड़ा सा ज़्यादा एक्सपेंसिव लगा, तो कंपनी के लिए छः हज़ार रुपये बचाने के लिए एक ओवर अचीवर एम्प्लॉय को उन्होंने मना कर दिया कि हम ये नहीं देंगे। और मुझे नहीं लगता कि लाइक कोई भी पर्सन किसी ने भी अगर मेहनत से सेल्स करके इंसेंटिव अर्न किया है लास्ट मंथ और अगर उसको उसकी ही मेहनत का इंसेंटिव ना मिले तो वो उस कंपनी में कंटिन्यू नहीं करेगा। और सेम चीज़ मेरे साथ हुई, मुझे छः हज़ार रुपये का इंसेंटिव देने से कंपनी ने मना किया, मैंने सेम डे रिज़ाइन कर दिया। ऑल्दो सबसे बेस्ट पॉलिसी मुझे spinny की ये लगी कि वहाँ पे नोटिस पीरियड नहीं है, वो मुझे सबसे बेस्ट लगा वहाँ पे। और तो बाकी कंपनी का मैनेजमेंट ठीक ठीक था, कुछ खास नहीं, बट हाँ एम्प्लॉय के लिए जब हम कंपनी में थे तो हमारे मैनेजर्स कहा करते थे कि कंपनी ऐसी है कि एम्प्लॉयज़ के लिए सोचती है, बट मुझे नहीं लगा कि यहाँ पे कंपनी एम्प्लॉयज़ के लिए सोचा, कस्टमर्स के लिए सोचती है। दस पंद्रह बीस हज़ार रुपये कम करके गाड़ी बिक जाए तो हाँ तुरंत निकाल दो और एजेंट को, सेल्स पर्सन को फोर्स करो कि सेल करो सेल करो, बट छः हज़ार रुपये इनको एम्प्लॉय को नहीं दिए गए, जिस कारण सेल्फ रिस्पेक्ट की बात थी तो मैंने कंपनी छोड़ दी। ऑल्दो आप दिल्ली एनसीआर में अगर रह रहे हैं तो सेल्स पर्सन की जॉब की वहाँ पे कोई भी कमी नहीं है। तो और मुझे बाद में ये भी पता चला कि जो हमारे प्रोडक्ट मैनेजर थे मिस्टर आदित्य गौर, उनसे एक दो बार मेरी आर्ग्यूमेंट भी हुई थी, तो उस आर्ग्यूमेंट का उन्होंने फ़ायदा उठाया और कहते हैं कि हर किसी को अपनी पोस्ट का घमंड होता है, तो उन्होंने अपनी जो पोस्ट पोजीशन थी उसकी वैल्यू दिखाते हुए वहाँ पे मना कर दिया। But the thing is that जो हमारे मैनेजर थे मिस्टर जशन बजाज, जब से मैंने कंपनी ज्वाइन की थी तब से वो हमारे मैनेजर थे। तो जब भी कोई इश्यूज होते थे, कोई भी प्रॉब्लम होते थे, वो कहते शुभम मेरे पास आओ और हम इसको सॉर्ट आउट करेंगे। हमेशा उन्होंने हेल्प करी। बट ये जब पूरा मैटर हुआ ना तो उन्होंने एक क्वेश्चन भी नहीं पूछा कि शुभम बात क्या हुई, हम इसको बैठ के डिस्कस करते हैं या ये ये जो भी मैटर है हम उसको एक बार डिस्कस करते हैं। बट तो जब मैंने उनको ये चीज़ बोली कि अगर आप हमें इंसेंटिव नहीं देंगे तो मैं इमीडिएट रिजाइन करूंगा, तो मिस्टर जशन बजाज ने कहा ठीक है आप अभी कर दीजिए, और मैंने इमीडिएट रिजाइन किया। Because वो चीज़ जो मैंने मेहनत जिसके पीछे मैंने टाइम दिया है ना, अगर उस चीज़ का मुझे बेनिफिट नहीं मिले तो वो सेंस नहीं बनता। तो मैंने सेम टाइम पे कंपनी छोड़ दी। बाद में मजे की बात क्या है कि एक से डेढ़ महीने बाद में मेरे पास मैसेज आया हमारे ही मैनेजर का, और सो सेल्फ रिस्पेक्ट की बात थी। एंड मुझे पता चला इंटरनली टीम से कि जो भी हमारे प्रीवियस एम्प्लॉय छोड़ के गए हैं उनको उन्होंने रीच आउट करने की कोशिश की कि वापस से आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये सिनेरियो मैंने माइंड में क्रिएट किया एंड ये सारी चीज़ें क्रिएट करने के बाद मुझे नहीं लगा कि ये वर्थ है जिसको मैंने अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट के कारण छोड़ा है, जिस कंपनी ने मुझे ही मेरी मेहनत का पैसा नहीं दिया, तो वहाँ पर मैं वापस वहाँ पर रीज्वाइन क्यों करूँ। तो ये पूरा मैटर था। And one of the best thing एक और मैं आपको बताना चाहूंगा, लाइक एचआर डिपार्टमेंट से रिलेटेड। एचआर डिपार्टमेंट भी मुझे कुछ खास नहीं लगा spinny का। सीनियर एचआर हर्षिता, उनको तो बिल्कुल सेंस ही नहीं है। अगर मैं अगर कोई चीज़ करूँ, उनसे आप चार क्वेश्चन पूछ लोगे ना डीपली तो वो इरिटेट हो जाती है और खुद कहती है कि आपको बात करने का तरीका नहीं है, मिसबिहेव कर। अगर आप हिमांशी से यही चीज़ पूछोगे, हिमांशी माथुर से, तो हिमांशी माथुर को कम से कम दस गुना ज़्यादा नॉलेज है as compare to Harshita. Although Harshita is a senior of Himanshi, तो कहीं ना कहीं हिमांशी एचआर जो है ना, उनको बहुत अच्छा मतलब प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल है एज कंपेयर टू हर्षिता। तो ये मेरा पूरा रिव्यू था कंपनी का, जो मेरा आप वर्किंग एक्सपीरियंस रहा। लाइक एक साल से ज़्यादा मैंने उस कंपनी को दिया और कंपनी ने एम्प्लॉय के बारे में क्या सोचा। तो ये उन सभी लोगों के लिए जो मुझसे बार बार कहते थे कि you have a very good knowledge of car and आप इसमें आगे कंटिन्यू भी करेंगे एंड आप एक अच्छे लेवल तक भी जाएंगे। तो जो लेवल था वो यहीं पे एंड हो गया। एंड आप अगर मेरी जगह होते तो आप क्या करते, एक बार कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं। ये मेरा पूरा रिव्यू था spinny कंपनी के रिगार्डिंग।